हेलो फ्रेंड्स, bagdwa SB के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे साधारण ब्याज की किस्त की राशि किस तरह से ज्ञात करते हैं। इसके अलावा चक्रवृद्धि ब्याज की सामान्य जानकारी इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। तो ये हमारा साधारण ब्याज का वीडियो नंबर फाइव है। इसके अलावा चार वीडियो मैंने पहले से अपलोड कर रखे हैं, प्लेलिस्ट में से आप देख सकते हैं, लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ये जो हमारा सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, वो REET LEVEL-1 और सेकंड के लिए। इसके अलावा जो भी भाई बहनें Army, SSC, GD, ten plus two, Railway, WANPAL की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए कंटेंट बहुत ही यूजफुल साबित होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन पहला है फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे कि कंचन ने दस परसेंट की दर से साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष के लिए अठारह सौ चालीस रुपये उधार लिए, तो बताओ इस उधार को चुकाने के लिए प्रति वर्ष किस्त की राशि कितनी होगी। फ्रेंड्स चार वर्ष है, इसका मतलब चार किस्तों में उसको चुकाने, कितने चुकाने हैं, अठारह सौ चालीस रुपये दस परसेंट की दर से। तो फ्रेंड्स सबसे पहली हमारी जो किस्त होती है वो साधारण ब्याज में सौ यूनिट हम मान के चलेंगे। उसके बाद जितनी दर है उतना बढ़ाते जाना। तो दूसरी किस्त हो जाएगी फ्रेंड्स हमारी एक सौ दस और तीसरी हो जाएगी एक सौ बीस और तीस चौथी हो जाएगी एक सौ तीस। दस दस परसेंट हमें बढ़ाते जाना। अगर पाँच परसेंट होते तो पाँच पाँच बढ़ा के चलते। चार किस्त बोला इसने, चार वर्ष बोला, इसका मतलब चार किस्तें, इन सभी का टोटल कर देंगे। तो इन सभी का जब टोटल करेंगे तो आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स आपके पास आएगा चार सौ साठ। कितना आ जाएगा, चार सौ साठ यूनिट में माना है। अगर मैं बोलूं फ्रेंड्स कि चार सौ साठ यूनिट है हमारी चार किस्तें, और रुपए में अगर बोलें तो फ्रेंड्स कितने हैं, अठारह सौ चालीस रुपये। अठारह सौ चालीस रुपये या चार सौ साठ यूनिट मतलब एक है। यहाँ से फ्रेंड्स हम एक यूनिट का मान निकालेंगे। तो एक यूनिट का मान निकालोगे फ्रेंड्स तो आपका आएगा अठारह सौ चालीस बट्टा में चार सौ साठ। जीरो से जीरो जब आप कैंसिल कर दोगे, छियालीस का चार से गुणा करते हैं तो एक सौ चौरासी आता है। एक यूनिट का मान आया फ्रेंड्स चार रुपये। यस या नो, एक यूनिट का मान चार रुपये आया है। प्रत्येक किस्त की राशि साधारण ब्याज में पूछी जाती है तो एक यूनिट का मान जो भी आया है उसको सौ से गुणा कर देंगे तो प्रत्येक किस्त की राशि आ जाएगी फ्रेंड्स चार सौ रुपये। प्रत्येक किस्त की राशि जब पूछे तो एक यूनिट का मान आने के बाद सौ से उसको क्या कर देना है फ्रेंड्स गुणा, तो आंसर जो हमारा बनेगा चार सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन इससे मिलता जुलता क्वेश्चन है स्क्रीन पे।
कि कंचन ने पाँच परसेंट की दर से साधारण ब्याज की दर से तीन वर्ष के लिए नौ सौ पैंतालीस रुपये उधार लिए, तो बताओ इस उधार को चुकाने के लिए प्रति वर्ष किस्त की राशि कितनी होगी। अब देखो फ्रेंड्स, साधारण ब्याज में पहली किस्त सौ यूनिट, उसके बाद दर कितनी है पाँच, तो दूसरी कितनी हो जाएगी एक सौ पाँच और तीसरी कितनी हो जाएगी एक सौ दस। तीन लेनी है क्योंकि तीन वर्ष का बोला इसने। तो इसको जब आप टोटल करोगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन सौ पंद्रह यूनिट। यस या नो? तीन सौ पंद्रह यूनिट। यूनिट में बोल लें तो फ्रेंड्स तीन सौ पंद्रह यूनिट आ रहा है, और अगर रुपए में बोलें तो कितना है नौ सौ पैंतालीस रुपये है। यहाँ से फ्रेंड्स हम एक यूनिट का मान निकालेंगे तो यह हो जाएगा नौ सौ पैंतालीस बटा में तीन सौ पंद्रह, और इसको जब कैंसिल आउट करोगे तो एक यूनिट का मान आएगा तीन रुपये। और प्रत्येक किस्त के लिए किससे गुणा करते हैं साधारण ब्याज में सौ से गुणा करते हैं तो प्रत्येक किस्त आ जाएगी फ्रेंड्स तीन सौ रुपये। तो आंसर जो हमारा होगा इसमें बी नंबर सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स स्क्रीन पे कि कंचन ने चार परसेंट की दर से साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष के लिए अठारह सौ अड़तालीस सॉरी आठ सौ अड़तालीस रुपये उधार लिए, तो बताओ इस उधार को चुकाने के लिए प्रति वर्ष किस्त की राशि कितनी होगी। फ्रेंड्स साधारण ब्याज में पहली किस्त सौ यूनिट, उसके बाद दर कितनी है चार, तो कितनी हो जाएगी दूसरी एक सौ चार, तीसरी कितनी हो जाएगी एक सौ आठ, चौथी कितनी हो जाएगी एक सौ बारह। चार चार बढ़ाते जाने, चार ही क्यों? क्योंकि चार वर्ष का बोला है। इसको हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, टोटल करेंगे। टोटल करेंगे तो आप देख रहे होंगे ये हो जाएगा चार सौ चौबीस। कितना हुआ फ्रेंड्स, चार सौ चौबीस यूनिट हुआ। तो चार सौ चौबीस यूनिट का मान जो है वो क्वेश्चन वाले ने कितना दे रखा है फ्रेंड्स, क्वेश्चन में दिया गया है आठ सौ अड़तालीस रुपये। तो एक यूनिट का मान निकालोगे यहां से तो आप देख रहे हैं आठ सौ अड़तालीस बटा में चार सौ चौबीस, एक यूनिट का मान आएगा दो रुपये। प्रत्येक किस्त ज्ञात करने के लिए फ्रेंड्स किससे गुणा कर देते हैं सौ से, तो सौ का दो से गुणा करोगे तो आंसर आ जाएगा फ्रेंड्स दो सौ रुपये। कितना आएगा प्रत्येक किस्त की राशि दो सौ रुपये आएगी। तो इस तरह से हमारा साधारण ब्याज यहाँ कंप्लीट होता है फ्रेंड्स। और साधारण ब्याज के जितने भी मेंशन टॉपिक थे मैंने सब पढ़ा दिए हैं। आज हम कुछ इंट्रोडक्शन लेते हैं इसी पार्ट में चक्रवृद्धि ब्याज की, उसके बाद पांच वीडियो में मैं उसको कंप्लीट करूंगा। चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है और साथ में साधारण ब्याज अभी आपने सीखा है, दोनों में डिफरेंस भी पता चल जाएगा।
पहला क्वेश्चन देख रहे हैं आप, पाँच परसेंट की दर से चार हजार रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष के लिए हमें ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स जब भी हमें चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना पड़े तो यहाँ कुछ इफेक्ट आपको एक साथ ही देखने को मिले, अलग-अलग देखने को, अलग से शॉर्ट ट्रिक या किसी प्रकार का फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमें मूलधन कितना दे रखा है फ्रेंड्स, चार हजार रुपये, इसको यहाँ लिख लीजिए, ये मैंने चार हजार रुपये लिख दिया आपके लिए, यस या नो। अब उसके बाद दो वर्ष है तो इस चार हजार को दो भागों में से डिवाइड कर लेना है, ठीक। उसके बाद दर है, दर कितनी है फ्रेंड्स, पाँच परसेंट है। अभी दर को मैंने पीछे भी तोड़ना, परसेंटेज में लाभ हानि में सभी में सिखाया था कि परसेंटेज जो है उसको इस तरह से पाँच बटा बीस, सॉरी पाँच बटा क्या लिख सकते हैं, सौ लिख सकते हैं, क्योंकि परसेंटेज हटाएंगे तो ऐसे लिखेंगे। तो यहाँ एक जगह यहाँ लिख दीजिए आप पाँच बटा सौ और एक जगह इधर भी लिख लीजिए पाँच बटा में सौ लिखा फ्रेंड्स। अब ये जो पाँच बटा सौ है इसका मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, इस पाँच बटा सौ का मतलब ये होता है कि ये ऊपर वाले मूलधन के साथ क्या करता है, गुणा करता है। तो यहाँ से आप देख रहे होंगे दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी, पाँच का चालीस से गुणा करोगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, दो सौ आएगा। तो इसका चार हजार का पाँच बटा सौ का मतलब दो सौ, यहाँ भी दो सौ है और इधर भी क्या है फ्रेंड्स, दो सौ है, ठीक। अगर हमें पूछा जाए डायरेक्टली कि इसका साधारण ब्याज कितना होगा तो दो सौ ये, दो सौ ये, दो साल का साधारण ब्याज चार सौ रुपये हो जाएगा। अब फ्रेंड्स हमें चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो इस जो पहले साल है इसके नीचे एक डिवाइडेशन और लगाना है और इसकी जगह भी दर कितनी है, पाँच बटा सौ लिख देना है। फ्रेंड्स अभी मैंने बताया इस पाँच बटा सौ का अब किसके साथ गुणा करोगे, किसके नीचे लाइन लिखी हुई है दो सौ के साथ, तो यहाँ दो सौ का गुणा करोगे तो फ्रेंड्स ये आ जाएगा पाँच दुए दस, दस आ गया। अब फ्रेंड्स यहाँ कुछ बात आपको क्लियर हो जाएगी। अगर आपसे पूछा जाए कि टोटल ब्याज कितना आएगा चक्रवृद्धि ब्याज, तो दो सौ रुपये ये, दो सौ रुपये ये, चार सौ और दस रुपये ये, टोटल चक्रवृद्धि ब्याज चार सौ दस रुपये आएगा। कितने साल का, दो साल का। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि इसका साधारण ब्याज कितना है तो दो सौ ये, दो सौ ये। दूसरा क्वेश्चन यहाँ आपका साधारण ब्याज पूछा जाए तो चार सौ रुपये आएगा। यस। तीसरा पूछा जाए कि फ्रेंड्स साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना आएगा दो साल का, तो हमारा अंतर कितना आएगा दस रुपये। तीसरा क्वेश्चन अगर आपसे पूछा अंतर का पूछा जाए तो दस रुपये आएगा। अगर फ्रेंड्स आपसे पूछा जाए कि इसके अंदर दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज का मिश्र धन कितना होगा, तो चक्रवृद्धि ब्याज आपने कितना दिया चार सौ दस रुपये, मूल्य कितने थे चार हजार रुपये, तो इसमें जोड़ देंगे तो मिश्र धन आ जाएगा चौवालीस सौ दस रुपये। ठीक है, तो इस तरह से हमने एक ही क्वेश्चन में अंतर भी सीखा, साधारण ब्याज सीखा, चक्रवृद्धि ब्याज सीखा, मिश्र धन। अगर फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अन्य फ्रेंड के साथ शेयर करें और लाइक करें। तो यहाँ हमें क्या पूछा गया था, ओनली फॉर चक्रवृद्धि ब्याज था, तो आंसर हमारा कौन सा रहेगा, चार सौ दस रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, दस परसेंट की दर से एक हजार रुपये का दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो वही फ्रेंड्स, मूलधन कितना है, दस हजार रुपये है ओनली फॉर, उसको दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज है तो दो लाइन लगानी है। ठीक है, दस परसेंट का मतलब क्या है, दस बटा में सौ, क्योंकि परसेंटेज हटाते हैं तो सौ लगता है, सभी को पता है। तो दस बटा में सौ यहाँ लिख देना है और इधर भी दस बटा में क्या लिख देना है फ्रेंड्स, सौ लिख देना है। इस हजार का दस बटा सौ से क्या होगा, गुणा होगा। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी, तो यहाँ आप देख रहे होंगे सौ यहाँ जाएगा और सौ यहाँ जाएगा। ठीक, उसके बाद इसको एक बटा सॉरी दस बटा में सौ जो आपकी दर है उसको यहाँ लिखना है। तो इसका जब सौ का आप दस बटा सौ से गुणा करोगे तो आप देख रहे होंगे दस आएगा। ठीक, तो अब बताओ मुझे चक्रवृद्धि ब्याज कितना आया, सौ रुपये ये, सौ रुपये ये, दस रुपये ये, तो टोटल चक्रवृद्धि दो साल का कितना हो गया, दो सौ दस रुपये हो गया फ्रेंड। यस या नो। उसके बाद हमारा जो आंसर है इसके अंदर ए नंबर सही रहेगा। उसके बाद देखें बीस परसेंट की दर से आठ हजार रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष का कितना होगा। अब हमें रुपए कितने दे रखे, आठ हजार। कितने साल का पूछा, दो साल का, दो लाइन लगा दो। दर कितनी, बीस बटा में सौ, तो यहां आप बीस बटा सौ लिख दें। ठीक है, इधर भी बीस बटा क्या लिखे, सौ लिखे, दो लाइनें लगाइए, तीन लाइन लगाते, तीन साल का पूछते तो तीन, तो वहां भी बीस बटा सौ लिखते। अब ये बीस बटा सौ किसके साथ गुणा कर रहा है, आठ हजार के साथ। जैसे इसको कैंसिल करोगे कितना आएगा, सोलह सौ। करोगे ना, दो का आठ से गुणा सोलह तो सोलह सौ हो जाएगा। उसके बाद इसके नीचे भी क्या लगाना है, बीस बटा में सौ, बीस बटा सौ करोगे सोलह सौ का। अब सोलह सौ को बीस बटा सौ से क्या करना है फ्रेंड्स, गुणा। तो इधर आप देख रहे होंगे कितना, तीन सौ बीस रुपए एक्स्ट्रा बन जाएंगे। ठीक, अब बताओ मुझे टोटल ब्याज कितना बना आपका, तीन सौ बीस रुपए यहां से आगे ना, सोलह दूना बत्तीस, तीन सौ बीस। अब देखो सोलह सौ रुपए ये, सोलह सौ ये, कितना हुआ बत्तीस सौ, तीन सौ बीस ये, तो ये हो गया फ्रेंड्स आपका पैंतीस सौ बीस रुपए। पैंतीस सौ बीस हमारा क्या आ गया फ्रेंड्स, आंसर आएगा। अगर यहाँ साधारण ब्याज पूछता तो सोलह सौ, सोलह सौ, बत्तीस सौ आता, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज कितना आया, पैंतीस सौ बीस रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स स्क्रीन पे। अब देखो, अभी हमने दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज सीखा, अगर अब हमें तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज पूछा जाए तो, तो यहाँ तीन वर्ष का है फ्रेंड्स, तो आप जो मूल्य आपको दे रखा है उसको हजार को तीन भागों में बांट लोगे। इस चीज को थोड़ा समझना फ्रेंड्स, तीन भागों में बांट लिया। दर कितनी है, दस परसेंट, दस परसेंट का मतलब दस बटा में सौ, यहाँ भी दस बटा में सौ, इधर भी क्या लिख देंगे, दस बटा में सौ। यस या नो? दस बटा सौ का हजार से गुणा करोगे कितना आएगा फ्रेंड्स, सौ। इधर भी क्या लगाएंगे, सौ, इसके नीचे भी सौ। चक्रवर्ती साधारण ब्याज पूछा जाए तो सौ, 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 तीन सौ। साधारण ब्याज तो आ चुका है, लेकिन हमें चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले इस वर्ष के नीचे कितना लगाएंगे, दस बटा में सौ। यस या नो? जीरो से जीरो कैंसिल आउट, कितना बचा, दस। ठीक है, अब देखो फ्रेंड्स, ये दूसरे साल का, तो क्योंकि पहले साल का तो साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है, दूसरे साल के लिए हमारे को दस रुपए एक्स्ट्रा देने पड़े। अब तीसरे साल के लिए देखेंगे हमें एक्स्ट्रा कितने देने पड़े, तो तीसरे साल से पहले जितने भी आ रहे हैं उन सभी पर ब्याज लगेगा फ्रेंड। ये हमारा तीसरा साल है, तीसरे साल से पहले क्या क्या आया, सौ ये, सौ ये, दस ये। अब ब्याज किस पर लगेगा, चक्रवृद्धि ब्याज दो सौ दस रुपये पर लगेगा। दोबारा से देखें फ्रेंड्स, ये हमारा तीसरे साल का ब्याज है। इस तीसरे साल के ब्याज से पहले क्या क्या है, सौ ये, सौ ये, दस ये। तो तीसरे साल से पहले फ्रेंड्स क्या क्या है, सौ ये, सौ ये और दस ये, दो सौ दस पर ब्याज लगेगा किसका, दस बटा सौ का। यहां से जब आप कैंसिल आउट कर दोगे जीरो से जीरो, तो तीसरे साल के नीचे कितना लिख देना है, इक्कीस। अब देखो फ्रेंड्स, यहाँ कई मान आप ज्ञात कर सकते हो। अगर आपसे पूछा जाए साधारण ब्याज तो सौ, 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 तीन सौ। अगर पूछा जाए आपको तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज, तो ये सब का सब चक्रवृद्धि ब्याज है फ्रेंड्स, इसको जोड़ना है दस, सौ, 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 तीन सौ, दस ये, इक्कीस ये, तो टोटल कितना हो जाएगा, तीन सौ इकतीस रुपये हमारा क्या आ चुका है, तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज आ चुका है फ्रेंड्स।
तो इस तरह से हमारा जो आंसर आएगा तीन सौ इकतीस रुपये आएगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स, पाँच परसेंट की दर से दो हजार रुपये का तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? तो यहाँ आप लिख लीजिए दो हजार, कितने साल का पूछा? तीन साल का, तीन लाइनें लगा देनी है इसे, यस या नो। दर कितनी? पाँच, तो पाँच बटा में सौ, इधर भी पाँच बटा में सौ, इधर भी पाँच बटा में सौ। दो हजार का पाँच बटा सौ से क्या करेंगे फ्रेंड्स? गुणा करेंगे, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, तो यहाँ कितना आया? सौ, यहाँ कितना आया? सौ, यहाँ भी कितना आया? सौ। ठीक, इसके बाद दूसरे साल का, क्योंकि दूसरे साल से पहले क्या है, ये सौ रुपये, इस पे भी ब्याज लगेगा पाँच बटा में सौ, कितना आया? पाँच। अब ये देखो फ्रेंड्स, तीसरे साल से पहले क्या है, सौ ये, सौ ये, पाँच ये, तो किस पर ब्याज लगेगा? दो सौ पाँच पे, कितना लगेगा? पाँच बटा सौ के हिसाब से। अब ये कट रहा नहीं है फ्रेंड्स, तो दो सौ पाँच को अगर आप पाँच से गुणा करोगे तो आपका आएगा एक हज़ार पच्चीस बटा में सौ, हल करेंगे तो दस पॉइंट पाँच आ जाएगा। अब बताओ तीन साल का ब्याज कितना चक्रवृद्धि? सौ सौ सौ, तीन सौ ये, पाँच ये और दस ये, मतलब ये हो गया हमारा तीन सौ पंद्रह पॉइंट दो पाँच रुपये। ये हमारा क्या आया? चक्रवृद्धि ब्याज। साधारण ब्याज पूछे तो सौ ये, सौ ये, सौ ये, कितना आता? तीन सौ रुपये आता। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज कितना आया? तीन सौ पंद्रह पॉइंट पच्चीस रुपये आया। अगर फ्रेंड्स पूछा जाए कि चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर बताइए आप, तो चक्रवृद्धि ब्याज का अगर अंतर पूछ लिया जाए फ्रेंड्स कि चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना आएगा, तो आप देख सकते हैं चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर ये है, कितना है? पाँच ये, दस पॉइंट पाँच ये, तो मतलब तीन सौ पंद्रह पॉइंट दो पाँच रुपये चक्रवृद्धि ब्याज का क्या है? अंतर है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर जरूर करें अपने मित्रों को। आज हमने सामान्य जानकारी ली है चक्रवृद्धि ब्याज की कि चक्रवृद्धि ब्याज कैसे ज्ञात करते हैं दो वर्ष या तीन साल का। तो happy Holi all citizen, Holi चली गई है, दो दिन से कोई वीडियो नहीं आया है, होली में बिजी होने के कारण, लेकिन अब से कंटिन्यूज वीडियो शुरू रहेंगे इस bagdwa एस बी के EDUCATIONAL PlATFORM पर। तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। Thanks watching my video. कल मिलते हैं चक्रवृद्धि ब्याज के सेकंड वीडियो के साथ। थैंक यू दोस्तों।